आदाब, नमस्कार। रात के नौ बजे और छब्बीस ग्यारह की कहानी। काफ़ी वक्त से आप लोगों की फरमाइश थी और अब मौका है, चूँकि आज चौबीस है, परसों छब्बीस है। आ, कल इत्तेफाक से संडे है, वरना लगातार ये सिलसिला चलता। लेकिन मैं कोशिश करूँगा कम से कम दो तीन दिन के अंदर आपको पूरी कहानी सुनाऊं और आगे कुछ कहूँ। सीधे उससे पहले पॉइंट पे ही आता हूँ कि क्योंकि छब्बीस से ग्यारह की जब बात हो रही है तो ये बहुत बड़ा हादसा था। एक ऐसा हादसा जिसका सिलसिला मौत से भी ख़त्म नहीं होता। मौत के बाद जो शुरू होता है कायदे से उस गम का नाम है छब्बीस ग्यारह। ज़िंदगी जहाँ से एक नए रास्ते पे चलती है, कायदे से उस मोड़ का नाम है छब्बीस ग्यारह। आदमी को आदमी होने पर अगर शर्म आती है तो उस मंजिल का नाम है कायदे से छब्बीस ग्यारह। क्योंकि हिंदुस्तान में इस तरह का हमला इससे पहले कभी नहीं देखा गया। करीब एक सौ अड़सठ लोगों की मौत, 310 के करीब घायल, 168 जो मारे गए उनमें से करीब 28 फॉरेनर विदेशी अलग अलग मुल्क, 10 मुल्कों के लोग थे। कई जाबाज पुलिस अफसरों की मौत, एनएसजी के कमांडो की मौत, और उसके अलावा मुंबई के सीने पे जो ज़ख्म, वो कभी भुलाया नहीं जा सकता। तो इसलिए छब्बीस ग्यारह हमेशा याद रहेगा। दस साल पूरे होने वाले हैं, लेकिन ऐसा लगता नहीं है, ऐसा लगता कल की ही बात। वो चीखें, वो मातम, वो सारी चीज़ें आज भी लगता है कानों में गूंज रही हैं। पूरी कहानी, हमला कैसे क्या हुआ, ज़्यादातर चीज़ें आप लोगों को पता है, लेकिन एक्चुअली इसकी पूरी साजिश रची कैसे गई, मैं कोशिश करूंगा आपको किस्तों में कहानी सुनाने की। पहला पार्ट जो है वो ये है कि छब्बीस ग्यारह जो हुआ, 26/11 मुंबई, इसके पीछे कौन लोग थे, यह आइडिया कहाँ से आया और इसको कैसे उन्होंने अमल में लाया, और फिर आतंकवादियों को भेजने के लिए समुद्र का रास्ता क्यों चुना, और ये दस लड़के जिनको भेजा था, इन दस में कॉमन बात क्या थी, इन्हें क्यों चुना गया, ये सारी चीज़ें। नाइन इलेवन हुआ, उसके अलावा एक मैड्रिड में हमला हुआ था, लंदन में हमला हुआ था आतंकवादी। ये सारे हमले बहुत बड़े पैमाने पे हुए थे और इसमें लोगों के बीच में बहुत दहशत फैली थी।
ये सारी चीज़ें पाकिस्तान में बैठे हुए जो आतंकवादी संगठन है, जो हमेशा हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ खून खराबे की बात सोचते रहते हैं, उनके दिमाग जहन में था और वो लगातार आतंकवादी हम, हमले हरकतें करते रहते थे। लेकिन उनकी सोच ये थी कि कुछ ऐसा किया जाए जो बड़ा हो, जिसका, जिसकी तरफ इंटरनेशनल मीडिया का भी ध्यान जाए। और वो लगातार कोशिश करते रहते थे, अपनी प्लानिंग करते रहते थे। ख़ास तौर पर लश्कर तैयबा, जिसका सरगना हाफिज़ सईद है, हिंदुस्तान का बहुत बड़ा दुश्मन। तो ये लोग प्लान कर रहे थे। 1993 मुंबई ब्लास्ट के बाद मुंबई पे बहुत सारे आतंकवादी हमले हुए और मुंबई को निशाना बनाने की एक बहुत बड़ी वजह ये होती है कि मुंबई इंडिया की एक तरह से कहें इकोनॉमिक कैपिटल है, बॉलीवुड भी वहीं है। तो मुंबई पे जब हमला होता है तो उसका असर ज़्यादा होता है और इसीलिए मुंबई को चुना गया। अब इस पूरे हमले की जो मैंने आपको बताया कि किस तरीके से ये जो नाइन इलेवन और मैड्रिड और यूके इन सब में हुआ था, उस तरीके का कोई एक प्लानिंग थी कि इस तरह से बड़ा हमला किया जाए, लेकिन कैसे क्या उस वक्त तक समझ में नहीं आया। धीरे धीरे साजिश चल रही थी पाकिस्तान में। इसी बीच लश्कर के कुछ कमांडर को ये काम सौंपा गया था कि वो एक ब्लूप्रिंट तैयार करें कि हमला होगा कैसा होगा, क्योंकि वो ऑलरेडी ट्रेन में कर चुके थे, गाड़ियों में धमाका कर चुके थे, ये सारी चीज़ें हो रही थी। और तभी इन लोगों ने एक प्लान बनाया और ये प्लान, इसकी शुरुआत जो हुई थी ये करीब 2006 में, 2006 में। आ, डेविड हेडली एक लश्कर तैयबा के लिए काम करता था। ये भी कहते हैं कि पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई के लिए भी काम करता है, अमेरिका के जेल में इस वक्त बंद है। ये मुंबई अक्सर आता जाता था और लश्कर ने इसको मुंबई की रेकी के लिए कई बार भेजा। ये मुंबई में आकर सारे रास्ते, खास बिल्डिंग, सब चीज़ों की रैकी करता था। इवन ये ताज होटल में भी जाकर ठहरा था और इससे इसलिए कहा गया था कि ताज के अंदर का पूरा नक्शा, entry, exit, room, corridor, floor, वो सब के बारे में भी जानकारी, तो वहाँ पे भी रुका था। तो डेविड हेडली पहला ऐसा शख्स था जिसने लश्कर को मुंबई के नक्शे, मुंबई की बाकी बारीकियों की जानकारी, ताज, ओबराय, इन सब की जानकारी दी। और इन जानकारी के बाद अब यह हुआ कि मुंबई तक आतंकवादियों को पहुंचाया कैसे जाए। तो उसमें एक मुश्किल ये थी कि अगर बड़े पैमाने पे हमला करना है तो एक तो पाकिस्तान के थ्रू हिंदुस्तान में घुसना मुश्किल है, दूसरा एक रास्ता बचता है कश्मीर के बॉर्डर का, वहाँ से आप आएंगे तो लेकिन वहाँ पे हमेशा ख़तरा रहता है कि मुठभेड़ ना हो वहाँ पे, चूँकि बॉर्डर पे एलओसी पे चौकसी ज़्यादा होती है। तीसरा ये कि बॉर्डर क्रॉस भी कर ले तो फिर इतने बड़ी मात्रा में हथियार यहाँ से कौन उनका स्लीपर सेल या कैसे पहुँचाया जाएगा, उस तक कैसे पहुँचेगा, उसमें भी जोखिम था। तो ये सारे रास्ते या तो फिर बॉर्डर क्रॉस करके या फिर किसी और ज़रिए से ओरिजिनल वीज़ा पासपोर्ट पे हिंदुस्तान में एंट्री कराना, उसके बाद लेकिन फिर वो हथियारों की खेप उन तक पहुंचाना, तो बहुत सारे मसले थे। और 9/11 के बाद ये भी था कि हर जगह पे सख्ती भी थी, एयरपोर्ट पे भी सख्ती, तो हवाई रास्ते से बिल्कुल भी संभव नहीं था। कश्मीर के रास्ते आतंकवादियों को घुसाने में जोखिम था और वो हथियारों की खेप के साथ सारे के सारे जो पूरी टीम है वो बिना नुकसान के अंदर आ जाए, ये भी मुश्किल था। तो जब ये सारी चीज़ें मना कर दी गई कि ऐसा नहीं हो सकता, तब एक आखिरी रास्ता आता है, समंदर का रास्ता। समंदर के रास्ते की पूरी रेकी होती है, पूरी प्लानिंग होती है, टटोला जाता है, खंगाला जाता है। उसके बाद लगता है कि अगर आतंकवादियों की पूरी खेप को हथियारों के साथ, ताकि उन्हें किसी और से हथियार की खेप मुंबई पहुंचकर न लेनी पड़े, यहीं से वो लेकर चले और मुंबई में ऐसी जगह पे उतरें कि जहां से उसके बाद उतरने के बाद उनको किसी सिक्योरिटी, नाकेबंदी, इनकी भी ज़रूरत ना पड़े और वो आसानी से शहर में दाखिल हो जाएं। तो इन सारी चीज़ों की पड़ताल की गई और उसके बाद तय हुआ कि समंदर के रास्ते ही आतंकवादियों को मुंबई भेजा जाएगा। और इस समंदर के रास्ते भेजने के पीछे एक और जो उनकी सोच थी वो ये कि 1993 में जब मुंबई में सीरियल ब्लास्ट हुआ था, तब जो आरडीएक्स की पूरी खेप थी वो समंदर के रास्ते ही मुंबई पहुंचाई गई थी, ज़्यादातर हिस्सा, और बहुत आसानी से पहुंच गई थी, कस्टम और बाकी लोगों के साथ भी मिली भगत थी। तो एक उनके पास वो पुराना एग्जाम्पल था कि समंदर के रास्ते ईजी है। दूसरा उन्हें यह भी लगा था कि आ, समंदर के रास्ते पे उतनी निगरानी नहीं है, न इंडियन कोस्टल गार्ड की न बाकी उसकी, तो यहाँ पहुँचना आसान था। तो पहली चीज़ ये तय हुई इस पूरी साजिश में कि रास्ता क्या होगा आतंकवादियों के जाने का, और वो तय हुआ कि समंदर के रास्ते। अब हुआ कि कैसे भेजेंगे, कौन लोग होंगे और इनका इंचार्ज कौन होगा। तो लश्कर की तरफ से चीफ तो हाफिज सईद, जिसके इशारे पे सब काम हो रहा है, लेकिन उसने ये जिम्मेदारी सौंपी ज़कीउर रहमान लखवी उर्फ चाचा। ये नाम है लश्कर में, बहुत बड़ा नाम है लश्कर में, ज़कीउर रहमान लखवी उर्फ चाचा। चाचा को जिम्मेदारी सौंपी गई इस पूरे ऑपरेशन को अंजाम देने के लिए, लड़कों को तैयार करने के लिए और उनको मुंबई तक पहुंचाने के लिए, और मुंबई में आतंकवादी हमले के दौरान भी उनके साथ बाकायदा संपर्क में रहने के लिए। तो पहला शख्स आता है लश्कर की तरफ से ज़कीउर रहमान लखवी, उसके साथ दूसरा शख्स आता है ज़रार शाह, तीसरा आता है अबू काफा और चौथा आता है अबू हमजा।
ज़कीउर रहमान, ज़रार शाह, अबू काफा, अबू हमज़ा, ये चार लोग लश्कर की तरफ से 26 ग्यारह की पूरी साजिश को के सूत्रधार होते हैं। अब इनका सबसे पहला काम होता है उन आतंकवादियों को चुनना जिनको मुंबई भेजना है, और ये काम ज़्यादातर इनमें से दो लोगों का था, ज़कीउर रहमान लखवी उर्फ चाचा या फिर ज़रार शाह। छब्बीस ग्यारह दो हज़ार आठ में होता है, लेकिन इसकी प्लानिंग शुरू होती है 2007 जून के बाद, लगभग एक साल पहले। इस एक साल के दौरान सबसे पहला इनका काम था कि किसी तरह से लड़कों को चुना जाए जिनको भेजना है। बत्तीस पाकिस्तान के अलग अलग शहरों के लड़कों को, जो लश्कर का संगठन एक वहाँ पे है पाकिस्तान में जमातुद्दावा, जो आमतौर पे दिखाता ये है कि वो मदरसों के लिए काम करता है, मस्जिदों के लिए काम करता है, गरीब मुस्लिम बच्चों की पढ़ाई लिखाई का काम करता है, ये उनका वहाँ पे उनका चेहरा है। लेकिन असल में वो लश्कर का एक, जब लश्कर तैयबा के नाम पे बैन और लश्कर तैयबा पे बैन लगी, तब उसने जमातुद्दावा का गठन किया था, नाम बदल दिया था, काम वही था। तो जमातुद्दावा के मदरसे और ये सारी चीज़ें होती हैं, तो ऐसे लड़कों को ख़ास तौर पे ये लोग अपना निशाना बनाते हैं जो थोड़े शरारती हों, घर से भागे हुए हों, घर से निकाले हुए हों, शादीशुदा ना हो, उम्र ज़्यादा से ज़्यादा बीस बाईस साल हो। इसके पीछे सोच ये है कि ऐसे लड़कों को जो अपने घर से दूर हैं, निकाले हुए हैं, थोड़े से बदमाश हैं, शादीशुदा नहीं है, इनका ब्रेन वॉश करना बड़ा आसान काम है। दूसरा ये इनको जो सिखाया जाएगा वो राज किसी और से शेयर नहीं करेंगे, क्योंकि घर वालों से इनका मेल जोल है नहीं, मिलना जुलना है नहीं, आना जाना है नहीं, शादीशुदा है नहीं, इसलिए जिम्मेदारियों का भी एहसास नहीं होगा और बड़े आसानी से ये कश्मीर और जिहाद और इसके नाम पर, इस्लाम के नाम पर ये बहक जाएंगे। तो ये इनका मोडस ऑपरेंडी था। तो ऐसे ही कर कर के इन्होंने बत्तीस लड़कों की एक टीम बनाई अलग अलग पाकिस्तान के शहरों से, और ये सारे के सारे की उम्र वही, सारे कुंवारे, किसी की शादी नहीं हुई, सारे गरीब घर के बिल्कुल, और सारे के सारे बिल्कुल भी पढ़े लिखे नहीं, कोई तीसरी पास, कोई चौथी पास, कोई दूसरी के बाद ही स्कूल जाना छोड़ गया। इन बत्तीस लड़कों को लेके तीन अलग अलग चरणों में ट्रेनिंग दी जाती है। जो शुरुआत इनको बताया गया इन बत्तीस के बत्तीस लड़कों को, वो ये कहा गया इन सबको जब कि तुम सब कश्मीर के सिपाही हो, कश्मीर की आज़ादी में तुम्हारा रोल होगा और अल्लाह ने तुम्हें चुना है, तुम सीधे जन्नत में जाओगे, बड़े खुश खुशनसीब हो कि तुम लोगों को चुना गया। ये कहकर और ख़ास तौर पे इन सबको कश्मीर के नाम पे शामिल किया गया, इनकी ट्रेनिंग दी गई।
जो इनकी ट्रेनिंग होती है, उस ट्रेनिंग के बाद इन बत्तीस में से आखिरी दस लड़कों को चुना जाता है मुंबई attack के लिए। अब ये जो दस थे, इनकी ट्रेनिंग कैसी होती है आगे बताऊँगा, पहले इन दस के नाम आपको बताऊँ। बत्तीस में से सिलेक्शन होता है आखिरी दस लड़कों का। अब्दुल रहमान उर्फ बड़ा, अब्दुल रहमान उर्फ छोटा और बाबर इमरान, ये तीनों पाकिस्तान के मुल्तान के रहने वाले थे और इन तीनों को उन दस लोगों में से पहले चुना गया। इसके बाद आता है जावेद उर्फ अबू अली, अबू फहाद, ये पंजाब के ओकारा जिले के दोनों, इन दोनों को चुना जाता है, पांच हो गए। इसके बाद चुना जाता है नज़ीर उर्फ उबैद और नासिर उर्फ अबू उमर, ये फैसलाबाद के रहने वाले थे, सात हो गए। इसके बाद सियालकोट से दो लड़कों को चुना जाता है, अबू शैब और अबू मुजाहिद, नौ हो गए। और दसवां वो नाम है जो हिंदुस्तान के घर घर में जाना जाता है, AJMAL KASAB, जो इकलौता जिंदा आतंकवादी पकड़ा गया था। ये सारे अपने घरों के नालायक लड़के थे, ये सारे घर से भागे हुए लड़के थे, इन सारे कुछ ना कुछ क्राइम में एक्टिविटी से, कोई चोरी में पकड़ा गया था, किसी ने डाका डाला था, किसी ने झगड़ा किया था। कसाब दो बार चोरी करते हुए पकड़ा गया था और वो भी अपने घर वालों से लड़ के निकला था। तो इन सारे की खास खास बात यह थी कि इन दस के दस लड़कों को अपने घर से दूरी थी, दस के दस पढ़े लिखे नहीं थे, दस के दस कुंवारे थे और ये दस के दस किसी ना किसी क्राइम में छोटे मोटे इन्वॉल्व थे। तो बत्तीस में से इन दस लोगों को चुना गया। अब इनकी ट्रेनिंग कैसे हुई? जब शॉर्टलिस्ट हुए तो तीन चरणों में इनकी ट्रेनिंग हुई और ये पूरी ट्रेनिंग पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर जो है वहां पे हुई, पाक अधिकृत कश्मीर में, वहां के भी तीन जगहों पर। इनकी पहली ट्रेनिंग का नाम था दौरा सुफा। ये ट्रेनिंग जो एकदम बिगिनिंग ट्रेनिंग थी, पहले तो सबसे पहले जब ये आए तो इनको जमातुद्दावा के मदरसों में और वहाँ रखा गया। इनको बाकायदा इस्लाम जिहाद की बातें बताई गई, कुछ को पढ़ना नहीं आता था तो लिटरेचर भी नहीं दे पाए, उनको बता बता के समझाया जाता था और इनको तस्वीरें और पिक्चर दिखाई जाती थी, ख़ासतौर पर कश्मीर की, हिंदुस्तान के मुसलमानों के बारे में इनको बढ़ा चढ़ा कर कि वहाँ पे जुल्म होता है और कश्मीर को आज़ाद कराना। तो मेन फोकस कश्मीर था और इन सबको ये लगता था कि हम लोगों को कश्मीर के लिए तैयार किया जा रहा है, जो AJMAL KASAB ने बाद में कहा भी। तो जब जमातुद्दावा में इनकी बेसिक ब्रेन वॉश की जब ट्रेनिंग पूरी हो गई और इनको इस्लाम जिहाद के नाम पे तैयार कर लिया गया, उसके बाद इनकी असली ट्रेनिंग शुरू होती है। पहला ट्रेनिंग जिसका नाम रखा था दौरा सुफा, ये ट्रेनिंग मुरीद के एक जगह है पाकिस्तान में, वहाँ पे दी गई।
21 दिनों की ये ट्रेनिंग थी पहले, जो पहली ट्रेनिंग का पीरियड था वो 21, 21 डेज। और इस ट्रेनिंग के दौरान सभी को सुबह सबसे पहले सवा, इन सब का पूरा रूटीन फिक्स था 21 दिन का। सुबह चार बजे उठना, नहा धो के सबसे पहले फजर की नमाज पढ़ना, इसके बाद इनको दौड़ना, दौड़ाना, फिर नाश्ता देना, और उसके बाद सभी तरह की जो एक्सरसाइज, ये एक्सरसाइज करना, भागना, दौड़ना, इस तरह की ये ट्रेनिंग, लेकिन बहुत ज़्यादा देर देर तक। और ये सुबह चार बजे से शुरू होता था और रात आठ बजे तक, बीच में बस नमाज़ पढ़ने के लिए जो पाँच वक्त का नमाज़ का टाइम है, और खाना और नाश्ते और रात का खाना का टाइम होता था। चार बजे पीटी कराया जाता था, जैसे बल्कि आर्मी और उन सब में कराई जाती है। फिर पीटी के बाद नमाज और दूसरे काम, फिर एक्सरसाइज, दौड़ना। ये पूरा पहला जो दौरा सुफ़ा की ट्रेनिंग थी इक्कीस दिन की मुरीद के इलाके में, ये उनको दी गई। ये ट्रेनिंग इन लोगों के लिए थोड़ी सी मुश्किल थी लेकिन आसान थी। इसके बाद इनका दूसरा ट्रेनिंग का दौर शुरू होता है जिसको नाम दिया गया था दौरा आमा। इस ट्रेनिंग के लिए भी 21 दिन का दिन रखा गया और 21 दिन की ट्रेनिंग थी। और ये ट्रेनिंग इनको दी गई। पहली जो ट्रेनिंग दी गई थी वो मुरीदके में, इस बार ट्रेनिंग दी गई इनको मनसेरा है एक पाकिस्तान में जगह, वहाँ का एक गांव है बट्टल गांव, वहाँ पे इनको ट्रेनिंग दी गई। और इस दूसरे चरण की ट्रेनिंग में इनको हथियार चलाने की ट्रेनिंग दी गई। इनका जो ट्रेनिंग का रूटीन था तब भी सुबह चार बजे सोकर उठना, नमाज पढ़ना, पाँच से छः इंस्ट्रक्टर जो है इनका तब अबू अनस था जो इन्हें पीटी सिखाता था। आठ बजे ब्रेकफास्ट, साढ़े आठ से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक हथियार चलाने की ट्रेनिंग, जिसमें ए के सैंतालीस, green, are x, Uzi gun, pistol, revolver, ये सारे जितने भी ऑटोमेटिक वेपन थे ये सब। और इस ट्रेनिंग का हथियार चलाने का जो इनका ट्रेनर था वो अब्दुल रहमान था। साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह एक घंटे का फिर इनको बीच में रेस्ट दिया जाता, और बारह के बाद इनको फिर लंच, एक से दो फिर नमाज के लिए छुट्टी, दो से चार आराम, और फिर चार से छः पीटी। ये इनकी जो दूसरे दौर की ट्रेनिंग थी ये उसका हिस्सा था। इसके बाद ये ट्रेनिंग 21 दिन चला। 21 दिन के बाद फिर कुछ इनको गैप छुट्टी दी गई, लेकिन सब निगरानी में थे लश्कर के लोगों के।
तीसरे दौर की फिर ट्रेनिंग इनकी शुरू होती है, जिस ट्रेनिंग का नाम रखा गया दौरा खास, और ये ट्रेनिंग मुजफ्फराबाद पाकिस्तान जो अधिकृत कश्मीर है वहां पर है, वहां दी गई। इस ट्रेनिंग के दौरान इनको हथियार और ज़्यादा चलाने की ट्रेनिंग दी गई, जो बाकी के हथियार थे, हैंड ग्रेनेड फेंकने, रॉकेट लॉन्चर चलाने, इन सब की ट्रेनिंग दी गई। और हर दिन सिर्फ और सिर्फ चार घंटे इनको लगातार हथियार चलाने की ट्रेनिंग दी जाती थी, कंटिन्यू नॉन स्टॉप, चार घंटे अलग अलग तरह के हथियार, ग्रेनेड, रॉकेट लॉन्चर, बस आप ये चलाते रहो और ये करते रहो। और साथ में इस ट्रेनिंग के दौरान इनको पहली बार तमाम, न सिर्फ हिंदुस्तान के बल्कि दुनिया भर में जहाँ जहाँ पे भी लश्कर तैयबा ने मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है, उनके वीडियो क्लिप इनको दिखाए जाते थे और इनको भड़काया जाता था कि देखो तुम्हारे भाइयों के साथ क्या क्या हो रहा है और तुम खुशनसीब हो कि तुम्हें अल्लाह ने चुना है ऐसे काम के लिए और तुम जाओगे और तुम कश्मीर की आज़ादी कराओगे और ये सब चीज़ें करोगे। तो ये जो तीसरे चरण की ट्रेनिंग थी ये भी इक्कीस दिन की थी और इसके बाद इन तीन चरण की ट्रेनिंग के बाद इन लोगों को फिर छुट्टी दी जाती है और साथ में निगरानी जारी, क्योंकि जिहाद की भी बातें हो रही हैं, सारी चीज़ें भी बताई जा रही हैं, लेकिन ये कहीं इधर उधर ना चले जाएं, इसलिए उनके ऊपर निगरानी भी लगातार हो रही थी। अब तीन दौर की ट्रेनिंग के बाद ज़कीउर रहमान लखवी जो चाचा है, ये इन दस लोगों की एक टीम बनाता है और इनको दो दो के ग्रुप में बांट देता है। पहले ग्रुप में अबू AJMal KASAB था, उसके साथ अबू इस्माइल को रखा गया था और अबू इस्माइल वो शख्स था जिसको मुंबई में जो दस आतंकवादियों को भेजा जाना था उन सब का लीडर उसी को बनाया गया था और कहा गया था कि जो एक सैटेलाइट फ़ोन, थुरैया का सैटेलाइट फ़ोन था और उससे जो बात होगी वहाँ से पाकिस्तान में इनके आकाओं से, आ, वो फ़ोन अबू इस्माइल अपने पास रखेगा और वही बाकी लोगों से बात करेगा जब जब ज़रूरत होगी। अभी तक इन लोगों को यही पता था कि ये कश्मीर के लिए तैयार हो रहे हैं और कश्मीर पे हमला करना है। ट्रेनिंग पूरी हो गई थी। इसके बाद अचानक पहली बार सितंबर 2008 में जो चाचा हैं ज़कीउर रहमान लखवी, वो इन 10 के 10 को बुलाते हैं और पहली बार बताते हैं कि तुम लोगों को मुंबई जाना है। अब ये सुन के दसों एकदम चौंक जाते हैं, क्योंकि अभी तक सारी बातें कश्मीर को लेकर, कश्मीर की लड़ाई को लेकर हो रही थी और ये सब मान के चल रहे थे कि ये पूरी ट्रेनिंग, तैयारी ये सब हो रही है, ये कश्मीर को लेकर हो रही है। लेकिन पहली बार उन्हें सितंबर 2008 में खुलासा किया जाता है कि कश्मीर नहीं, मुंबई में जाना है।
और मुंबई में जाने के बाद इन्हें क्या करना है ये उस वक्त भी नहीं बताया गया। लेकिन उसमें एक चीज़ ये भी थी कि ये मुंबई में जो जाना था, सितंबर में इनको बताया गया पहले हफ्ते में कि मुंबई जाना है, और पहली तारीख जो फिक्स हुई mumbai attack की वो 26 ग्यारह नहीं थी, वो 27 सितंबर थी। 26 नवंबर बाद में तारीख आई। पहले मुंबई पे हमले की तारीख तय की गई थी 27 सितंबर को, और उसकी वजह यह थी कि उससे पहले कई बार दिवाली के दौरान बहुत सारे आतंकवादी हमले हुए थे और सितंबर में लगता था कि ये ज़्यादा बेहतर मौका और वक्त है हमला करने का, इससे ज़्यादा तबाही होगी, और पूरी तैयारी कर ली गई थी 27 सितंबर के लिए। और इसके लिए इन सभी को 23 सितंबर को पाकिस्तान से निकलना था, सेम उसी रास्ते से सब कुछ करना था जो इन्होंने बाद में 26 को किया, लेकिन 27 सितंबर को यह attack होना था। हुआ यह कि उसी दौरान इंडिया में अलग अलग शहरों में इंडियन मुजाहिदीन को लेके बहुत बड़े पैमाने पे रेड और दबिश डाली जा रही थी। कुछ ब्लास्ट हुए थे जिनमें इंडियन मुजाहिदीन का नाम आया था, और उसी ब्लास्ट के सिलसिले में मुंबई, गुजरात, यूपी, दिल्ली ये सब अलर्ट पे थे और ऐसी इन्फॉर्मेशन आई थी कि और धमाके होंगे। तो इन तमाम राज्यों की पुलिस बहुत हाई अलर्ट पे थी और उस दौरान में रेड में बहुत सारे हथियार भी पकड़े गए थे। और तब ये जब खबर पाकिस्तान पहुंची तो उन्हें लगा कि इस वक्त मुंबई भी हाई अलर्ट पे है, दिल्ली भी है, गुजरात भी है, बट टारगेट मुंबई को करना था। तो उनको लगा कि अभी सितंबर में जाना शायद ऑपरेशन सक्सेसफुल नहीं होगा क्योंकि पुलिस ऑलरेडी बहुत वहाँ पे अलर्ट है, तो इसलिए उसको टाल दिया गया। और टालने के बाद नई तारीख अभी बताई नहीं गई। टालने के बाद फिर इन सबको कहा गया कि तुम लोग जहाँ जहाँ अभी जाना चाहते हो छुट घूम कर आ जाओ। तो तीन दिन के लिए AJMAL KASAB अपने गांव गया था। फरीदकोट के पास ओंकारा जगह है जहाँ पे वो का रहने वाला था, और वहाँ जाकर उसने अपनी माँ से मुलाकात की थी और उसने बाद में बताया ये आकर कि तब उसने माँ को पहली बार ये बताया था कि वो मुजाहिदीन बन गया, और शायद उसकी माँ को मुजाहिदीन का मतलब पता था, इसलिए उसकी माँ ने उसको समझाया कि ये गलत कर रहे हो, तुम मत बनो, लेकिन वो माना नहीं। और आ, वो वापस तीन दिन के बाद जमातुद्दावा के कैंप में आता है और फिर वहीं ही रहता है। अब इन दस लोगों को वापसी के आने के बाद अक्टूबर फर्स्ट वीक में वहीं पे रखा जाता है और इसके बाद फिर इन्हें कराची में अब ट्रेनिंग दी जाती है समंदर के किनारे, स्विमिंग, बोट चलाना, जहाज़ चलाना पानी का। अब इनकी ये ट्रेनिंग शुरू होती है सबसे आखिर में।
समंदर के अंदर कैसे अगर मुसीबत आ गई तो तैरना है, निकलना है, बचना है। तो अब इनको वहाँ पे स्विमिंग से लेके बाकी जहाज़, पानी के जहाज़ चलाने की, बोट चलाने की, स्पीड बोट चलाने की, ये सारी ट्रेनिंग दी गई। ये सारी ट्रेनिंग देने के बाद अक्टूबर का महीना भी बीत जाता है। फिर नवंबर का महीना आता है और नवंबर में इन सबको कराची के पास ही एक जगह पे रखा जाता है, एक ही जगह पे इन दस के दस लड़कों को। और अब ये सब बहुत कड़ी निगरानी में होते हैं। अब इन्हें ना कहीं जाने की इजाज़त, ना किसी से मिलने की इजाज़त। इस दौरान ये जो सारी ट्रेनिंग दी गई थी, इसमें पाकिस्तानी आर्मी के कुछ लोग भी हथियार चलाने में और गोताखोरी और ये सारी चीज़ों की ट्रेनिंग के वक्त मौजूद थे। ये भी AJMal KASAB ने बताया और ये जो एक इंक्वायरी कमेटी बैठी थी उसमें भी ये चीज़ सामने आई। तो अब सारी ट्रेनिंग हो गई, हथियार चलाने से लेकर एक और ट्रेनिंग दी गई इनको कि मुंबई में बात कैसे करने हैं, इनको हिंदी के कुछ शब्द सिखाए गए। पंजा इनमें से ज़्यादातर जो लड़के थे इनकी टोन पंजाबी उर्दू की थी। इनको बाकायदा हिंदी, मुंबई के जगहों के नाम, मुंबई के नक्शे, मुंबई की फिल्में दिखाई गई, मुंबई के स्टार्स के नाम बताए गए। जैसे AJMal KASAB अमिताभ बच्चन का बहुत बड़ा फ़ैन था, तो मुंबई की जो लोकल भाषा बोली है उसकी ट्रेनिंग दी गई, हिंदी की ट्रेनिंग दी गई। और इन सब के लिए फिर वैसे कपड़े पहने गए जो मुंबई में आम तौर पर 20-22 साल के लड़कों का इस वक्त फैशन में चलन था 2008 में। वो टी शर्ट वैसे ही रीबॉक, लिवाइस और ये सारी चीज़ें जिसमें कुछ लिखा हो और जो आमतौर पे एक नौजवान लड़का पहनता है मुंबई में, तो वो सारी चीज़ें उस वक्त के फैशन ट्रेंड को देखकर उनके कपड़े भी वैसे ही टी शर्ट वी शर्ट ख़रीदे गए और वो सारी चीज़ें इन्हें दी गई और इनके अपने सारे कपड़े वहाँ हटा दिए गए, jeans, T shirt, sport shoes, even goggles. तो ये सब ट्रेनिंग देने के बाद 22 नवंबर की रात कराची के अजीज़ाबाद एक इलाका है जो कोस्टल एरिया से बहुत ज़्यादा दूर नहीं है कराची में, ये 10 के 10 वहाँ उस घर में मौजूद थे। तभी वहाँ पर ज़कीउर रहमान लखवी पहुँचता है 22 नवंबर 2008 रात को आने के बाद सबसे कहता है कि तैयार हो जाओ। सब तैयार होते हैं। उसके बाद वो उन्हें गाड़ी में लेकर वहाँ से सीधे कराची के बंदरगाह पर पहुँचता है। एक सुनसान सा बंदरगाह था। 23 नवंबर की सुबह, 22 नवंबर की लेट, लेट नाइट ये लोग निकलते हैं, 23 नवंबर की सुबह करीब 4 बजे ये 10 के 10 उस बंदरगाह पर पहुँचते हैं। इन 10 के 10 को वहाँ पे पानी के एक जहाज़ पे बिठा दिया जाता, जो बहुत बड़ा नहीं था, छोटा था। और उसी जहाज़ पे बिठाने के बाद ज़कीउर रहमान लखवी और उसके साथ जो ज़रार शाह, ये वहीं से सबसे गले मिलते हैं और उसको तमाम दुआएँ देते हुए विदा ले लेते हैं।
उस जहाज़ पे बैठने के बाद 23 नवंबर की सुबह चार बजे करीब 25 नॉटिकल माइल्स जहाज़ जब चल लेती है, तब इन्हें समुद्र में एक बड़ा जहाज़ मिलता है। इस छोटे जहाज़ से इन 10 के 10 लोगों को उतारा जाता है और उस बड़े जहाज़ में शिफ्ट कर दिया जाता है। इस बड़े जहाज़ में वो शिफ्ट होते हैं, उसके बाद फिर वो जहाज़ आगे अब बढ़ता है। करीब एक घंटे के सफ़र के बाद समंदर के अंदर उससे भी बड़ा एक और जहाज़ मिलता है। ये पहले छोटे जहाज़ से गए, फिर उसके बाद दूसरे बड़े जहाज़ में पहुंचे। उसके एक घंटे के बाद उस जहाज़ से सफ़र करने के बाद एक तीसरा बड़ा जहाज़ जिसका नाम था अल हुसैनी, वो समंदर में था। उस तीसरे जहाज़ में, सबसे बड़े जहाज़ में इन तीनों को शिफ्ट कर दिया जाता, इन दसों को। तो अभी तक ये पाकिस्तान की समुद्री सीमा में है। तो अल हुसैनी जो सबसे बड़ा जहाज़ था उसमें ये दस के दस आतंकवादी शिफ्ट हो जाते हैं। जब ये उस जहाज़ में जाते हैं तो इनके अपने जो कपड़े थे वो तो ये लेकर गए थे, बाकी इन जहाज़ उसमें जाने के बाद इन सबको जो वहाँ मौजूद थे उस जहाज़ में, वो उन्हें उन उनका बैग दिखाते हैं। हर एक के हिस्से में दो दो बैग थे। वो बैग उस जहाज़ में रखा हुआ था और उस बैग में सारे हथियार, सारे चीज़ें थी। ए के सैंतालीस, हैंड ग्रेनेड, कारतूस, खजूर, ड्राई फ्रूट्स। उसके बाद उस जहाज़ में बैठने के बाद ये बाकी जो पिछला जहाज़ था ये वापस लौट जाता है। अब ये जहाज़ आगे बढ़ता है। अल हुसैनी इस जहाज़ का नाम था और ये पाकिस्तानी जहाज़ था। इसके बाद ये जहाज़ भारतीय समुद्री सीमा में दाखिल हो जाता है। अब उस वक्त ये था कि समंदर में भी निगरानी होती है, लेकिन समंदर में एक अच्छी चीज़ ये भी होती है कि बहुत दूर दूर तक आपको दिखाई दे जाता है कि कोई है कि नहीं है। तो मैदान खाली था, समंदर में कुछ था नहीं, और ये जहाज़ भारतीय सीमा में दाखिल हो जाती। दाखिल होने के बाद ये जब आगे बढ़ते हैं तो भारतीय समंदर सीमा में इन्हें एक जहाज़ दिखाई देता है। वो छोटा था। उस जहाज़ का नाम था कुबेर। वो इंडियन फिशरमैन का बोट था और उस बोट को चला रहा था अमर सिंह चंडेल, टंडेल। तो अल हुसैनी जहाज़ उस जहाज़ के करीब जाकर रुकती है और वो उससे कुछ यूं ही रास्ता भटकने का बहाना करते हैं, ये लोग पूछते हैं और फिर धीरे धीरे करके उस जहाज़ से दो चार लोग नीचे उतर आते हैं कुबेर में। और आने के बाद इनमें से जो पांच लोग थे किसी बहाने से चार को अल हुसैनी में ट्रांसफ़र कर देते हैं पाकिस्तानी जहाज़ में, सिर्फ एक को छोड़ देते हैं और वो था अमर सिंह टंडेल, जो इस जहाज़ का नाविक था, मछुआरों के जहाज़ का हेड था। अमर सिंह टंडेल की एक कहानी यह है कि अमर सिंह टंडेल 2006 में पाकिस्तानी समुद्री सीमा में दाखिल हो गया था मछली पकड़ते हुए और पाकिस्तानी जो फोर्स है उसने पकड़ लिया था और वो छः महीना पाकिस्तान की जेल में भी रहा और फिर उसको छोड़ दिया गया। तो वो छः महीना रहा था जेल में। पाकिस्तान में अमूमन ऐसे मछुआरों को और इस तरह को इतनी जल्दी छोड़ते नहीं है, बट उसे छोड़ दिया गया था। तो कहते हैं कि ये भी एक साजिश का हिस्सा था कि उसको छोड़ने के बाद वो उसकी हलचल और उसका रूटीन कहाँ तक आता है, और यह कभी ये था कि अगर समंदर से गुजरेंगे तो उसे सारी जानकारी ले ली थी कि इसका जहाज़ कब कब आता है। तो ये भी एक हो सकता है कि किस किस दिन ये समंदर में मछली पकड़ने उतरता है, तो उस दिन ही इन दस के दस आतंकवादियों को उधर भेजा जाए ताकि समंदर में ये कुबेर जहाज़ भी टकरा जाए और फिर हम उस पर कब्जा कर सकें। ये एक साजिश का हिस्सा हो सकता था। तो खैर ये जहाज़ मिलता है कुबेर, उसके बाद अल हुसैनी से में इस जहाज़ में बैठे हुए चार मछुआरों को उसमें ले जाया जाता है। सिर्फ एक अमर सिंह टंडेल को छोड़ दिया जाता है और उसके बाद दस के दस जो आतंकवादी थे AJMal KASAB समेत, वो कुबेर में शिफ्ट हो जाते हैं और अल हुसैनी अब वहाँ से वापस रिटर्न पाकिस्तान की तरफ चली जाती है। उन चारों को अल हुसैनी में जाने के बाद ही मार दिया जाता है। इधर अब ये जहाज़ लेकर आगे बढ़ते हैं। उसके बाद ये पोरबंदर होते हुए गुजरात की सीमा से होते हुए अब मुंबई की तरफ बढ़ रहे हैं। चूंकि एक तो कुबेर जहाज़, अब इनको रास्ते में कुछ फोर्स मिले तो वो, वो भी लगे कि इंडियन है और अमर सिंह को सब जानते हैं जो समंदर में डेली मछली पकड़ने जाता है, वो सब एक दूसरे को जानते हैं, पहचानते हैं, कोस्टल गार्ड वाले और ये, तो ये ढाल बना चुका था। इसके अलावा इन लोगों को बाकायदा एक कोडवर्ड दिया गया था समंदर के रास्ते में कराची से चलते हुए मुंबई पहुंचने तक कि अगर फ़ोन करेंगे, क्योंकि बीच पाकिस्तान में बैठे हुए आका लगातार टच में थे सेटेलाइट फ़ोन से और उससे कि कहाँ पहुँचे क्या है कोई, तो उसके लिए कहा गया था कि तुम कोड वर्ड में बात करोगे क्योंकि हो सकता है फ़ोन इंटरसेप्ट हो तो पकड़े ना जाए। तो इन दस के दस लोगों को कोड वर्ड दिया गया था। जैसे कुछ कोड वर्ड जो उसमें थे कि अभी मछली लग रही है, अभी तक मछली लग रही है, इसका मतलब ये था कि अभी तक हालात ठीक है। भाई लोग आ रहे हैं, ये कोड है, इसका मतलब था कि मछुआरों की कश्ती आ रही है, भाई लोग मतलब मछुआरे। यार लोगों से बचकर रहना, इसका मतलब था कि भारतीय नेवी की कश्तियों से बचकर रहना। यार लोग यहां भारतीय नेवी के लिए यूज किया जा रहा था कोड। यार लोगों का ग्रुप देखा गया, यार लोगों का ग्रुप देखा गया, यानी भारतीय नेवी का जहाज देखा गया। मशीन में है माल चाहिए, मशीन का मतलब यहां है दिक्कत में है, मुसीबत में है, और माल का मतलब है मदद चाहिए, अगर कहीं फंस जाओ तो ये बोलना है। बर्फ ठीक चल रही है, यानी सफर अभी तक ठीक चल रहा है। ये सारे कोड वर्ड थे जो इन्हें फोन पे लगातार बात कर रहे थे और लगातार उनसे बातचीत आ रहे थे और ये पूछ रहे थे और ये चल रहा था। खैर, तो अब अल हुसैनी से कुबेर में पहुँच चुके हैं, उसके चार लोगों को उसमें बैठा दिया है, इसमें सिर्फ़ अमर सिंह चंदेल है, उसके बाद ये दस के दस सारा अपना सामान इसमें शिफ्ट कर लेते हैं। अमर सिंह को भी अब एहसास हो चुका होता है कि वो फंस चुका है, वो उसके हथियार के जद पे, लेकिन साथ में उसको रखना भी इनकी मजबूरी, तो वो उसको ज़िंदा लेकर चलते हैं, पोरबंदर गुजरात क्रॉस करते हैं। ये तीसरे दिन का सफ़र था, क्योंकि तेईस नवंबर को वो चले थे, चौबीस और पच्चीस पूरा समुद्री रास्ते में गुजरा। छब्बीस तारीख को, छब्बीस नवंबर, ये पोरबंदर की सीमा में दाखिल होते हैं और उसके बाद वहाँ से अब ये मुंबई की तरफ़ बढ़ते हैं। मुंबई की अभी दूरी काफ़ी थी, उससे पहले ही अब इन्हें लगता है कि अमर सिंह अगर, चूँकि अब यहाँ पे जैसे जैसे मुंबई नज़दीक आ रहा है तो आपके चारों तरफ ख़तरा बढ़ेगा, क्योंकि वहाँ पे पानी के बहुत सारे जहाज़ हैं और भी मछुआरे निकले हुए हैं, कोस्टल गार्ड के लोग हैं, वो भी मिल सकते हैं, तो वहाँ आप पकड़े जा सकते हैं। तो इसलिए इनको लगा कि कहीं ये चीख ना दे और उनका भेद ना खुल जाए, तो इन्होंने मुंबई से कुछ पहले अमर सिंह चंदेल को उसी कुबेर जहाज़ में मार डाला। मारने के बाद उसकी लाश उसी में रखी। फिर थोड़ा आगे जाने के बाद इन्हें एक स्पीड बोट दिखाई दी। अब ये उससे स्पीड बोट में शिफ्ट हो जाते हैं मुंबई के करीब, और स्पीड बोट में शिफ्ट होने के बाद ये सीधे मुंबई के कोलाबा से लगता हुआ कफ परेड एरिया है, वहाँ पे एक मच्छी बाजार मार्केट है, उसके किनारे आकर स्पीड बोट से अपनी स्पीड बोट को लगा देते हैं। तब रात के वक्त बजे थे नौ, अंधेरा हो चुका था, और जिस जगह पे ये मच्छी बाजार है वहाँ से साउथ मुंबई के सारे मशहूर इलाके सबसे नज़दीक, कोलाबा हो, ताज हो, ओबराय हो, सब कुछ। अब यहाँ पे दो चीज़ें कि ये कराची से चलते हैं, भारतीय एक जहाज़ पे कब्जा करते हैं, पूरा पोरबंदर एरिया पार करते हैं और मुंबई तक आ जाते हैं, और कोई रास्ते में रोकता नहीं है, कोस्टल गार्ड, पुलिस, कुछ नहीं। ऐसा क्यों? अब इसमें होता यह है कि दरअसल जो मछुआरे हैं वो हर साल मछली पकड़ने के लालच में बहुत दूर तक निकल जाते हैं पाकिस्तानी समुद्री इलाके में। कई पाकिस्तानी मछुआरे जो वो हमारे सरहद इलाके में घुस आते हैं। तो कोस्ट गार्ड वाले भी ये रूटीन का मामला समझते हैं और वो देखते हैं किसी जहाज़ को कोई आ रहा, दूर से पूछ लिया, समझ लिया। कई बार ऐसा होता है कि चलो अवैध है, लाइसेंस नहीं है, बहुत सारे ऐसे हैं, पैसे लेके छोड़ दिया। तो ये जो लापरवाही और ये जो लालच ये कई बार बहुत नुकसानदेह होता है। अब सबसे बड़ी बात और यहाँ पे कि फिर भी एक सवाल आता है कि कैसे कोई कराची से बिना वीज़ा पासपोर्ट के इतने सारे हथियार के साथ और मुंबई पहुँच गया इतनी आसानी से। अब ये सवाल है हर एक के जहन में, और वो भी तब जबकि अब अगली जो चीज़ आपको बताऊंगा वो अपने आप में चौंकाने वाली है कि 1993 में जब मुंबई पर, मुंबई में सीरियल ब्लास्ट हुआ, जो दाऊद इब्राहिम और टाइगर मेमन इन सब ने जो कराया, आ, मैंने आपको शुरू में कहा था कि आरडीएक्स तब समुद्र के रास्ते आया था। तो जब ये इंक्वायरी के बाद पता चला कि सारे आरडीएक्स समुद्र के रास्ते हथियार आए थे मुंबई में, तो फिर एक बड़ी हाई लेवल मीटिंग हुई, और 93 के बाद बता रहा हूँ आपको, और 94 से ये तय हुआ कि पूरा जो ये अरबियन सी है, जो मुंबई के जो सारा समुद्री इलाका है, अब इसकी निगरानी की जाएगी। और इसके लिए बाकायदा नेवी, होम मिनिस्ट्री, इन लोगों ने मिलकर तय किया कि इस अरब सागर में मुंबई के आसपास पूरा जो गुजरात का भी वो लगता है, इंटरनेशनल सीमा तक नौसेना, पुलिस, कस्टम, ये सब मिलकर वहां पे पेट्रोलिंग करेगी। 93 सीरियल ब्लास्ट के बाद ये तय हुआ था, ये सरकार की तरफ से। इसके लिए बाकायदा नेवी को बड़े जहाज दिए गए, डोनियर एयरक्राफ्ट दिए गए, हेलीकॉप्टर दिए गए, और साथ में ट्रेंड नौसेना के जवान, इनको वहां पे अरब सागर में तैनात किया गया कि इस तरीके की कोई भी चीज़, कोई अनचाही, अनचाहे लोग, अनचाही जहाज़ जिसके पास कुछ कागजात नहीं, कुछ नहीं, आप उनको पकड़ेंगे और हमारी सीमा में घुसने नहीं देंगे, और मुंबई की तरफ तो सवाल ही नहीं है कि आप आने देंगे। तो इस पूरी ज्वाइंट पेट्रोलिंग जो नेवी, कस्टम, पुलिस, इन सब के लिए और ये सारे जहाज़, हेलीकॉप्टर, ये सब कुछ दिए गए। और इस ऑपरेशन का नाम रखा गया था तब operation Swan, S W A N. इस ऑपरेशन स्वान का मतलब ही था कि समंदर की निगरानी करेंगे और हम मुंबई पे कभी इस तरह की और कोई बर्बादी के सामान या बर्बाद करने वाले लोगों को आने नहीं देंगे। ये 93 के बाद हुआ था। और इस ऑपरेशन के तहत महाराष्ट्र, गुजरात के जो तटीय इलाके हैं वहाँ पे पूरी पेट्रोलिंग होती थी। नेवी के बड़े जहाज़, एयरक्राफ्ट, हेलीकॉप्टर, ये इससे निगरानी की जाती थी और ये सब कुछ चल रहा था। अब इसे आप क्या कहेंगे कि 2008 में 26 ग्यारह होता है और 2006 में बिना किसी वजह के इस ऑपरेशन स्वान को ख़त्म कर दिया जाता है और ये सारी निगरानी ठप, ज्वाइंट कोई भी पेट्रोलिंग नहीं होती है और उसके बाद सब कुछ नॉर्मल पे। अब ज़रा आप ये सोचें कि सिर्फ दो साल पहले 2006 में ये हुआ था, अगर 2008 में भी ये पेट्रोलिंग जारी रहती और इसकी कोई वजह नहीं बताई गई कि क्यों पेट्रोलिंग हटा ली गई, जो बेसिक बताया गया जब उस वक्त सवाल किया गया तो सिर्फ इतना कहा गया कि अब कुछ होता तो है नहीं और हम 94 से मतलब 6 तक आ पाएँ तो 6 और 6 12 साल से पेट्रोलिंग कर रहे हैं, लेकिन कोई ऐसा पकड़ाया नहीं, कोई ऐसा मिला नहीं तो ये खामोखा का यूँ ही फाल, फालतू का एक एक्सरसाइज है, खर्चे हैं। 2006 में ऑपरेशन स्वान ख़त्म कर लिया गया, जिस ऑपरेशन स्वान के तहत मुंबई के सारे बंदरगाहों की हिफाजत और निगरानी की जाती थी, जिसके तहत कोई भी बाहरी आदमी घुस नहीं सकता था। और उसके हटाने के बाद, इस ऑपरेशन स्वान के ठीक दो साल के बाद दस आतंकवादी मुंबई पहुँचते हैं, वो भी सीधे कराची से, और रास्ते में उन्हें कभी कोई नहीं रोकता है। जब 9 बजे 26 नवंबर को कफ रोड के पास मच्छी बाजार मार्केट में इनका बोट रुकता है और ये नीचे उतरते हैं तो वहाँ बहुत ही भीड़ भाड़ वाला इलाका है। अगर आप लोग गए हों, मैं गया हूँ इसी सिलसिले में, तो ये सब अपना बैग उठा के कंधे पे एक आगे और एक पीछे की तरफ और जीन्स टी शर्ट में हथियार बैग के ही अंदर और आनन फानन में निकलते हैं। ये दस के दस पहली बार मुंबई आए हैं। इन्हें सिर्फ नक्शे के हिसाब से पता है, इन्हें सिर्फ ये पता है कि यहाँ पे हम उतरेंगे, वहाँ से किधर किधर जाना है। तो जब ये उतरते हैं तो इनमें से एक उसी पे एक मछली बाजार मार्केट में वो एक महिला थी जिससे ये टकरा जाता है। वो महिला बहुत गुस्से में उसको डांटती है और पूछती है मराठी में, तो इसमें से एक उसका जवाब देता है अपना काम कर, और एक दो लोग और खड़े होते हैं। तो जब ये दस के दस एक ही तरह से, चूँकि हर लड़का एक साथ बैग लेकर उतर रहा है, कंधे पे आगे पीछे बैग है, सबके ड्रेस हैं, सब घबराए हुआ जल्दबाजी में है, तो उस मछली बाजार के कुछ लोगों को शक होता है और वो बाकायदा सौ नंबर पर पुलिस को कॉल करते हैं कि अभी अभी एक बोर्ड से ऐसे ऐसे कुछ आए हैं, हमें शक है। तो पुलिस वाले भी टाल देते हैं, उन्हें लगता है कि अरे कुछ होगा। अगर उस वक्त भी थोड़ा सा अलर्ट होता तो ये दस के दस शायद शहर में घुसने से पहले जो आसपास में अगर कोई पीसीआर और ये वैन होती तो वहाँ पे भी पकड़े जा सकते थे, लेकिन ऐसा होता नहीं है। तो अब ये दस तीन दिन का सफ़र करने के बाद तेईस नवंबर को चलते हैं कराची से। 26 नवंबर की रात 9 बजे मुंबई में दाखिल हो जाते हैं, कफ रोड पे उतरते हैं। अब इनके सामने जो सबसे पहला सबसे करीबी जगह थी वो कोलाबा, लेकिन ये 10 के 10 जब उतरते हैं और जैसे ही उस समंदर को छोड़कर कपेट पे मेन रोड पे आते हैं, पहले से तय था ये 10 दो दो के ग्रुप में बढ़ जाते हैं, दो अलग दो अलग दो अलग, और 10 के 10 अब दो ग्रुप में बनकर पांच हुए और ये पांच अलग अलग टैक्सी पकड़ते हैं। इसके बाद क्या होता है, कैसे कैसे ये कहाँ जाते हैं, क्या क्या करते हैं, ये पूरी कहानी आपको अब इसके PART-2 में, क्योंकि अभी तक साजिश मुंबई पहुंचने की पूरी कहानी आपको बता दी। अब इस साजिश को अमली जामा पहनाना है, जो उन्हें कहा गया वो करना है, और कैसे मुंबई में करते हुए भी कर ये रहे हैं। फोन पे लगातार इनको इंस्ट्रक्शन मिल रहा है। कराची में बैठे हुए इनके आका ज़कीउर रहमान लखवी से, ज़रार शाह से, हमजा से, ये सारी चीज़ें अगले PART-2 में आपको सुनाएंगे। तो ये PART-1 था। आ, मुझे जितनी, मुझे लगा कि ये सारी चीज़ें शायद टीवी में और अखबारों में इतनी डिटेल में नहीं आई, इसलिए मैंने कहा कि मैं आपको ये बताऊं। अब PART-2 की कहानी जाहिर सी बात है कल संडे है तो सोमवार रात 9 बजे ठीक आपको सुनाऊंगा, और PART-3 मंगलवार को सुनाऊंगा, वो थोड़ा डिफरेंट होगा, है यही, लेकिन वो मुझे खुद लगा कि सुनाना चाहिए आपको। तो PART-2 में अब आपको ये पूरा हमला कैसे 58 घंटे तक नॉन स्टॉप मुंबई गोलियों और धमाकों की आवाज़ों से गूंजती रही, ये आपको मंडे को सुनाऊंगा। फिर कैसे ये आतंकवादी एक एक कर मारे गए और इनकी जद में आकर कैसे कैसे लोग मारे गए, एनएसजी कैसे पहुंची, एनएसजी को पहुंचने में लेट क्यों हुआ, ये सारी चीज़ें मंडे को। तो PART-1 यहीं पे रोकता हूं और अब कुछ मैं नोट करके लाया था इसलिए सवाल लूं उससे पहले आप लोगों को बताता हूं, सुनाता हूं। एक स्वाति शर्मा हैं, ये सर्जिकल स्ट्राइक के बारे में कहानी सुनना चाहती हैं। स्वाति जी बिल्कुल आपको जल्दी सुनाऊंगा। अर्पण पटेल ये एलटीटी के बारे में सुनना चाहते हैं, ये भी आपको सुनाऊंगा। आदित्य सिंह हैं, एक जितेंद्र हैं, ये साइबर क्राइम के बारे में कहते हैं कि अवेयरनेस की ज़रूरत है और लोगों को बताना चाहिए। साइबर क्राइम की बहुत सारी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, मैं ज़रूर आपको सुनाऊंगा। एक बड़ा अच्छा है, कविता सूद हैं, ये इनकी जो मदर है, मम्मी है, वो गुरुदत्त और गीता दत्त की कहानी सुनना चाहती हैं। आ, इसमें थोड़ा सा तो कुछ सस्पेंस है, हालांकि थोड़ी सी फिल्मी हो जाती है, लेकिन अब फरमाइश है तो ज़रूर। आ, कविता जी आप बताइएगा मम्मी को, बिल्कुल सुनाऊंगा और जल्दी सुनाऊंगा गुरुदत्त और गीता दत्त दोनों के बारे में। इसके अलावा भरत शर्मा हैं, इन्होंने अपनी कहानी बताई कि ये कैसे कुछ भी नहीं था पर इन्होंने बहुत मेहनत की और आज इनके पास सब कुछ है। अभी इंडिया के हैं लेकिन बाहर में रहते हैं, तो ये एक सीख है, एक नसीहत है। हमेशा अच्छे रहिए भरत शर्मा साहब। इंद्रजीत प्रजापति हैं, आ, इसके अलावा सनी वीपीएन हैं, इन्होंने अभी से ही वो ये हमेशा नज़र रखते हैं। ये कह रहे थे कि आ, थ्री के नहीं क्या 3 लाख सब्सक्राइबर मेरे हिसाब से पहले से जल्दी हो रहा है। दुआएं आप लोगों की। आ, इसके अलावा परीक्षित बर्वे हैं, पीयूष वशिष्ठ हैं, राशिदा अरहान हैं, रवि गौरव पांडे हैं, चाइना से हैं, ये शायद चाइना से मुझे पहली बार मेल आया। ब्रिज राज हैं, ये इशरत जहां का केस सुनना चाहते हैं, बिल्कुल वो भी ज़रूर सुनाऊंगा। प्रदीप रॉयल हैं, बिशन प्रधान, निशांत, नीरव, शमित तिवारी, हाँ आज शमित, ये शिमिता तिवारी हैं ये शायद, या शमित तिवारी नाम इन्होंने कुछ लिखा है, लेकिन शिमिता तिवारी हो या शमित तिवारी हो, आज इनका जन्मदिन है और बहुत बहुत आपको बधाई। बृजभूषण पांडे जी हैं, ये महाराजगंज यूपी से हैं, इन्होंने बहुत अच्छा एक मेल लिखा है। निशांत जैन हैं और मनीष रंजन हैं। तो शिमिता तिवारी, अगर नाम मैंने गलत लिया हो तो माफ़ कीजिएगा, दोनों नाम ले लिया। तो ये कुछ थे जिन्होंने कुछ बहुत सारी चीज़ें लिखी थी, मैंने कहा कि मैं बताऊँ अब।
सर एक सवाल सवाल है कि
दीपक हाँ मैं चाहता हूँ वही सवाल लो जो इससे जुड़ा हो।
हाँ सर पाकिस्तान में जो इनकी ट्रेनिंग हुई थी क्या किसी गवर्नमेंट को पता नहीं लगा हमारी गवर्नमेंट को? सर नाम ऊपर लगे बहुत।
<coughs> पाकिस्तान में जब ट्रेनिंग हुई तो हमारी गवर्नमेंट को पता नहीं लगा, ज़ाहिर सी बात नहीं लगा, बल्कि मैं आपको एक चीज़ जो बताना भूल गया था बताना, वो बताता हूँ कि 26 से 11 से करीब तीन महीने पहले अपनी जो रॉ है, खुफिया एजेंसी, उसने कुछ फ़ोन कॉल इंटरसेप्ट किए थे। और उस फ़ोन कॉल में बाकायदा ये बात हो रही थी कि मुंबई में है, नाम भी लिए गए थे होटल के, ताज हैं, ये है। और ये तीन महीने में कई बार रॉ ने इसको इंटरसेप्ट किया और बाकायदा महाराष्ट्र सरकार को और पुलिस को ये इन्फॉर्मेशन दिया कि कुछ ऐसी बातचीत हो रही जिससे लग रहा है कि मुंबई में कुछ बड़ा प्लान हो रहा है, कुछ बड़ा बड़ा टारगेट किया जा रहा है। लेकिन मुंबई गवर्नमेंट या पुलिस का कहना था कि कोई कंक्रीट आप नहीं बता रहे हो, ये तो वेक सा है, कब क्या होगा, कैसे होगा। लेकिन कहते हैं इंटरसेप्ट कर लिया था और अगर उसको सीरियसली उस वक्त लिया जाता तो शायद छब्बीस से ग्यारह बच सकता था।
सर अमिकेत कुमार जी पूछ रहे हैं सर क्या कोस्टल की सिक्योरिटी एरिया में इसके कुछ बदलाव आए थे? या आए थे तो कितने बड़े बदलाव थे वो?
93 के बाद मैंने अभी जैसे आपको बताया ऑपरेशन स्वान के तहत पूरी जो गुजरात, महाराष्ट्र, इनकी सीमा, समुद्री सीमा है, इस पर निगरानी बढ़ी। इवन चौपर से निगरानी होती थी, नेवी के लोग करते थे, पुलिस, कोस्टल गार्ड। लेकिन 2006 में रोक दिया गया। फिर वही है कि हम दस साल के बाद हमने क्या सीखा है, वही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि जब टू छब्बीस से ग्यारह हुआ, उसके बाद फिर वही चीज़ें हुई, फिर समंदर की निगरानी शुरू हुई, फिर वही हुआ जो 93 के बाद होता था और उसके बाद जो चीज़ें हमने छोड़ दी थी दो साल में, वापस उसकी निगरानी की गई, कोस्टल गार्ड को मजबूत किया गया। अब जो है हम समुद्री रास्ते को हल्के में नहीं लेते, वहाँ पे अब निगरानी, वहाँ चौकसी बहुत ज़्यादा है।
सर कहिए वो कहना है कि एनएसजी को आने में इतना टाइम क्यों लग गया था?
कई सवाल है कि एनएसजी को आने में टाइम क्यों लग गया था। जाहिर सी बात ये कहानी PART-2 है जो मंडे को मैं आपको सुनाऊँगा, उसमें ये भी उसका एक हिस्सा है, तो मैं आपको डिटेल में ज़रूर बताऊँगा।
सर इनका कहना है शशांक जी का कहना है कि उन्हें स्पीड बोट कहाँ से मिल गई थी?
हाँ, जब ये गुजरात पोरबंदर पार किया इन्होंने, तब तक ये कुबेर में थे। उसके बाद रास्ते में बहुत सारे इनको छोटे-छोटे, आप जैसे जैसे आप आबादी और उसके करीब आते जाते हैं तो वो आपको जहाज़ भी मिलती जाती है। तो स्पीड बोट को हालाँकि लेके यहाँ पे एक कंफ्यूजन है कि जो कुबेर जिसमें ये थे उसमें एक जो रबड़ वाला वो होता है ना, एक मैं एग्जैक्ट एक तरह का बोट होता है जो आप पानी में उतार देते हैं, तो एक तो था कि वो है क्योंकि इस पर पूरी इंक्वायरी हुई, और एक ये था कि इन्होंने रास्ते में स्पीड बोट किसी से ली, अब उसको मार दिया, वो कौन था इसका खुलासा नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पे दोनों चीज़ें आ रही हैं, एक वो कि एक रबड़ का वो जो सा होता है उसको लेकर ये उतरे थे, और दूसरा ये कि किसी से इन्होंने स्पीड बोट छीना और उसके बाद ये मुंबई तक पहुँचे थे।
सर गंजन गंजनानंद जी का सवाल है कि सर चांडिल जी की लाश क्या मिली थी?
बाद में कुबेर से टंडेल की लाश मिली, उसको गला काट के चाकू से मारा गया था और उसी कुबेर से लाश मिली थी और वो जहाज़ भी बाद में कुबेर भी बरामद हो गया था और उस कुबेर से बहुत सारे प्रूफ मिले थे। कई सामान इन्होंने छोड़ दिया था, जिससे ये साबित हुआ था कि ये सारे जो दस के दस आतंकवादी थे, ये पाकिस्तानी थे। वो सारे प्रूफ क्या क्या थे क्या क्या मिला था, ये मैं आपको बताऊंगा मंडे को।
सर कईयों का कहना है कि क्या इसके बाद भी टेररिस्ट अब आसानी से आ सकते हैं कोस्टल एरिया के बाद? कितनी सिक्योरिटी पुख्ती हुई है अब?
देखिए, छब्बीस से ग्यारह के बाद सबक तो बहुत कुछ लिया हम लोगों ने, कम से कम सिक्योरिटी के लिहाज से, और जो लूप होल्स थे समंदर के रास्ते में कभी सोचा नहीं गया था कि इस तरह से भी हमला हो सकता है। उसके बाद बहुत सारे स्टेप उठाए गए और अब निगरानी जो है वो होती है। हर एक जो मछुआरे भी हैं उन सब के लाइसेंस होते हैं जहाज़ के, उनकी चेकिंग होती है। जो लोग हैं उनकी चेकिंग होती है कि यही हैं, इंडियन हैं, गुजराती हैं, महाराष्ट्र से हैं, बाहर से हैं। तो अब हालात बदले हैं, अब सख्ती तो है।
सर एक भानु सोनी जी का सवाल है कि सर मेरी वाइफ मनीषा प्रेग्नेंट है, वो कह रहे हैं कि वो अपनी वाइफ को समझा रहे हैं कि वो उनकी आपकी कहानी ना सुने ताकि उनका जो बच्चा होने वाला है वो शायद कहीं सी आई सी I D या सी बी आई में ना चले जाए। भानु
भानु
हाँ, भानु सोनी।
भानु सोनी साहब नमस्कार। और आ, अगर देखिए सीबीआई और सीआईडी में जाता है आपका ऊपर वाला करे, एक तो आपकी पत्नी अच्छी रहे, स्वस्थ रहें और आप बाप बनने वाले हैं, लेकिन अगर आपका बेटा बेटी जो भी होते हैं और दोनों में से जो भी सीआईडी सीबीआई में जाता है तो ये तो अच्छी बात है, इसमें घबराने वाली बात नहीं है। तो आप बेफिक्र रहें, जो भी होगा बिल्कुल अच्छा होगा।
सर गगन जी का सवाल है कि जिन पुलिस वालों ने फिशर की बात नहीं मानी थी क्या उन्हें सस्पेंड कर दिया गया था?
जिन पुलिस वालों ने
जो मतलब मछुआरों ने कहा था कि ये घुस चुके हैं कोई कोई लोग, तो
इसमें बहुत सारे लोगों के खिलाफ मतलब अलग अलग लेवल पे एक्शन की बात तो आई थी, लेकिन वो ये कि आप एक दूसरे की गलती दूसरे के ऊपर डालने वाली बात आ रही थी। हर तरफ से था, जैसे रॉ ने पहले से हिंट दिया था कि ये ये इंटरसेप्ट हो रहा है, किसी ने सीरियसली नहीं लिया। जब ये कफ परेड रोड पे उतरे, दस के दस लेडी के साथ झगड़ा हुआ, उसके बाद लोगों ने पुलिस को फ़ोन किया कि कुछ ऐसे संदिग्ध आए, तब एक्शन नहीं हुआ। रास्ते में जाहिर सी बात है इतने दस के दस लोग इतने सारे हथियारों के साथ चले आ रहे हैं और समंदर में कहीं तलाशी चेकिंग कुछ नहीं हुई, जबकि उसमें एक लाश भी पड़ी हुई है। तो ये सारी चीज़ें हुई, लेकिन लकीर पीटने का फ़ायदा क्या जब सब कुछ हो जाता है।
सर ऑल you need नाम की आईडी है सर, वो कह रहे हैं कि क्यों ना हम एक वाटर सिस्टम में एक आईडी बना दें, हर एक स्पीड बोट वाले को आईडी दे दें कि जब भी कहीं एंट्री करे तो आईडी बता के ही एंट्री कर पाएँ, इससे बहुत सुलझ जाएगी स्टोरी।
कई इसके बाद सुझाव और वो सारी चीज़ें आई। और एक चीज़ और जो आपको मैं बताना भूल गया, जब ये कुबेर बोट में आए थे तो उस कुबेर में टंडेल के पास बाकायदा जीपीएस सिस्टम भी था। जो रूट समंदर में आप रास्ता बहुत जल्दी भटकते हैं, क्योंकि दूर दूर तक अगर आप देखें, अगर आप लोगों ने ट्रैवल किया हो कभी, तो किनारा तो दिखता नहीं है और सब कुछ एक जैसा लगता है। तो आप ऐसे जा रहे हैं, ऐसे जा रहे हैं, पश्चिम, पूरब, उत्तर, कई बार कंफ्यूज हो जाता। तो जीपीएस सिस्टम था। और ये जो दस के दस आतंकवादी आए थे, इनके पास भी एक जीपीएस सिस्टम था, जो कराची से मुंबई तक का रूट जिसमें फिक्स था। और कमाल की बात यह है, जो अगले पार्ट में भी आपको बताऊँगा, कि उसी जीपीएस में वापसी का भी रूट फिक्स था, मुंबई टू कराची। इससे ये एक एहसास हो रहा था कि शायद इन दस को दस लोगों को भरोसा था कि अपना काम करने के बाद वापस कराची भी इसी रास्ते से जाएँगे।
सर एक जनरल क्वेश्चन है कि पाकिस्तानियों को फंड कौन करता है? जो टेररिस्ट होते हैं उनको फंड कौन करता है? और एक सवाल है कि आप क्या इंटरव्यू लेना चाहते थे AJMal KASAB का?
पाकिस्तान को इन टेररिस्ट लोगों को फंड कौन करता है? ज़ाहिर सी बात है कि अलग अलग लोग हैं।
जनरल क्वेश्चन है सर।
देखिए, पाकिस्तान में ये जितने लश्कर और ये सब इन्होंने दो चेहरा बना रखा है। इनका ये है कि हम जिहाद, इस्लाम, कश्मीर की आज़ादी इसके लिए काम कर रहे हैं, इसके लिए नाम पे इन्हें बहुत पैसा मिलता है। एक तो पाकिस्तान में सबसे आसान है कश्मीर के नाम पे फंड जुटाना, धड़ल्ले से मिल जाता है। उसका ये लोग इस्तेमाल फिर आतंकवादी और इन सारी चीज़ों के लिए करते हैं। दूसरा एक था कि क्या AJMAL KASAB का मैंने बहुत कोशिश की, लेकिन AJMAL KASAB असल में जब पकड़ाया तो AJMAL KASAB का जिंदा पकड़ाना एक बहुत बड़ी जीत थी। उसकी वजह यह थी कि बाकी के नौ के नौ आतंकवादी तो मारे गए, AJMAL KASAB इकलौता सबूत था जो चीख चीख के ये कह रहा था कि मैं पाकिस्तानी हूँ और इस आतंकवादी हमले के पीछे पाकिस्तान का हाथ। इससे बड़ा सबूत बहुत कम हाथ लगा हम लोगों के। तो AJMAL KASAB के तौर पर, AJMAL KASAB की शक्ल में हमारे पास एक जिंदा सबूत था और इसीलिए AJMAL KASAB की बड़ी सख्त निगरानी होती थी और कभी भी किसी मीडिया को करीब उसके फटकने तक नहीं दिया गया। वो एक जो उसका पूछताछ हो रही थी, जो वीडियो हुई थी, वीडियो सिर्फ एक है उसका जिसमें वो बता रहा सब कुछ, वो नेट पे भी है। बाकी <clears throat> कोशिश बहुत लोगों ने की, हम कोई ऐसा चैनल या अखबार नहीं है जिसने AJMAL KASAB का इंटरव्यू करने की कोशिश नहीं की, उसमें हम सब थे, लेकिन अफसोस हो नहीं पाया।
सर AJMAL KASAB की जो रिकॉर्डिंग आई थी मीडिया में जो, या जो हमने crime tak पे डाली थी, उसमें कितनी सच्चाई है? वो क्या सच में था या वो एक स्क्रिप्टेड?
जो नेट पे आपने देखा AJMAL KASAB का, वो एक्चुअली इंट्रोगेशन का एक पार्ट है। मुंबई पुलिस का एक जवान इंटरव्यू ले रहा है, जिसमें वो कई बार पंजाबी में बोल रहा है, कई बार वो हिंदी के शब्द समझ नहीं रहा, लेकिन वो ओरिजिनल है। बाकायदा कोर्ट की कार्रवाई में भी उसका इस्तेमाल हुआ है और उसमें कोई वो नहीं है कि ये बनावटी है या बिल्कुल रियल है, ओरिजिनल है और इंट्रोगेशन का एक पार्ट है। जब ये पकड़ा गया था जिस वक्त और इसको गोली लगी थी और हॉस्पिटल में था, ये उस वक्त की रिकॉर्डिंग है। मतलब 26 नवंबर की रात को ही ये पकड़ा गया था और ये जो है, ये इसका पूरा, ये 27 नवंबर 2008 को ये वीडियो रिकॉर्ड हुआ था।
सर विकास गौरव जी का पूछना है कि जिहाद का मतलब बताइए सर कि कई भटके हुए लोग शायद रास्ते पे आ जाएँ। जिहाद होता क्या है?
विकास साहब, मैं एक बार और भी बताया था कि जिहाद का मतलब मुझे लगता है कि उस बार क्या था तो कई लोगों के रिएक्शन भी आए थे। मुझे एक थोड़ा सा और मौका दे दीजिए तो मैं और कुछ पढ़े लिखे लोगों से इसके बारे में डिटेल में समझ लूँ। जहाँ तक मेरी अपनी जानकारी है, वो ये है कि जिहाद का मतलब जो इस्लाम में है, वो है बुराई के ख़िलाफ़ जंग, बुराई के ख़िलाफ़ लड़ना। उसमें कहीं नहीं है कि आप किसी की जान लें, किसी को मारें, चाहे वो कश्मीर में जो हो रहा हो, चाहे वो छब्बीस से ग्यारह में हुआ हो, चाहे नाइन इलेवन में हुआ हो। ये जिहाद की कैटेगरी में कहाँ से आता है? तो जिहाद का असली मतलब कुछ और है इस्लाम में, और वो बहुत अच्छा मतलब उसके बड़े अच्छे मायने हैं, लेकिन उस जिहाद शब्द को ही बदनाम करके रख दिया गया। एग्जैक्ट पूरी डिटेलिंग इसकी क्या है? मैं कुछ जो इससे ज़्यादा बेहतर जानकार हैं, मैं उनसे खुद अच्छे से और समझ लूँ, और फिर मैं आपके पास इसको लेकर ज़रूर आऊँगा इसका जवाब, ये मेरा वादा है।
सर राहुल कुमार जी थोड़े गुस्से में वो पूछ रहे हैं कि सर बत, हमें बताइए कि हाफिज़ सईद जितना एक्यूज्ड है फिर भी हमारी रॉ ने या गवर्नमेंट ने कुछ भी नहीं किया ये किस हद तक जायज़ है? राहुल कुमार।
यार राहुल कुमार बैठा हुआ है वो पाकिस्तान में हाफिज सईद तो क्या करेंगे हम? हम सिर्फ़ मांग सकते हैं, चीख सकते हैं, गुस्सा निकाल सकते हैं, लेकिन होता कुछ नहीं। अब इसका दूसरा एक और पहलू देखें कि ज़कीउर रहमान लखवी चाचा जिसने इस दस को ट्रेन किया, भेजा, जो लगातार फ़ोन पे भी बात कर रहा था जब हमला हो रहा था, जब बहुत प्रेशर पड़ा और उसकी फ़ोन की ऑडियो 59 आवर्स की रिकॉर्डिंग है उस mumbai attack के दौरान आतंकवादियों और उनके आकाओं की बातचीत के, और वो पूरे ऑडियो चला है हम लोगों ने। मुझे याद है कि मैंने चार घंटे का इस पर शो बनाया था उस पूरे ऑडियो पे, ज़्यादातर पंजाबी में है, फिर हिंदी में भी है, और ये मैच हो गया कि ये लखवी की आवाज़ है। उस लखवी के बाद उस, उस वक्त तब इंडिया का इतना दबाव था कि पाकिस्तान ने लखवी को गिरफ्तार भी किया, लेकिन 2009 में वो बाहर भी आ गया और बस नज़रबंद के नाम पे छोड़ दिया, और आज भी लखवी वैसी। तो ये तो हालत है, लेकिन क्या करें, दाऊद भी वही है, मसूद अजहर भी वही है, आपका सैयद सलाउद्दीन भी वही है, फिर आपके हाफिज सईद भी वही है, और ये सब हमारे लिए वांटेड हैं। और ऐसा भी नहीं कि पाकिस्तान में छुपे में दिखते नहीं हैं, रैलियां करते हैं, टीवी पे आते हैं, वहाँ के न्यूज़ चैनल में कई तो होस्ट भी बन के गए, मतलब एक्सपर्ट के तौर पे इंटरव्यू चलता है उनका।
लेकिन हैं पाकिस्तान की गोद में है और पाकिस्तान हमें देता नहीं है, हम जाकर ला नहीं सकते, ये है।
सर सरफराज जी का सवाल है कि क्या पाकिस्तान ने माना अफजल कसाब पाकिस्तान से था?
जब अफजल कसाब पकड़ा गया, ये अच्छा एक सवाल है, किसका सवाल था?
सर एक मिनट, ये सरफराज बेग दानी।
सरफराज, क्या है कि जब अफजल कसाब पकड़ा गया और उसके बाद सारे उसने इंटरव्यू में अपना नाम पता सब फरीदकोट, ओकारा ज़िला, बाप का नाम ये, पांच भाई बहन, सब कुछ बता दिया। तो उस वक्त पाकिस्तान सरकार लगातार मना कर रही थी कि इनमें से हमारा सा कोई लेना देना नहीं है। लेकिन कमाल देखिए, पाकिस्तानी मीडिया ने उस वक्त बड़ा अच्छा काम किया था। जियो टीवी की एक टीम उसके घर पहुंच गई गांव, यहाँ से जब ये सारा, अच्छा पाकिस्तान की टीवी लगातार छब्बीस ग्यारह को फॉलो कर रही थी, दिखा भी रही थी, तो वो उस गांव पहुंच गई और उसके फादर से मिली और उसके फादर को फोटो दिखाया। AJMAL KASAB का वही फोटो जो ए के फोर्टी सेवन लेके सी एस टी स्टेशन पे जो तस्वीर आपने देखी होगी, कंधे पे बैग है और हाथ में ए के फोर्टी सेवन है। तो उसके फादर ने कहा कि हाँ ये मेरा बेटा AJMAL KASAB है, और उसके गांव वालों ने सबने माना। उसके बाद फिर बीबीसी ने इस पर रिपोर्ट की और पूरे जाकर उसके वोटर आईडी कार्ड और ये सब कुछ निकाल लिया। बाद में जब पाकिस्तानी को पता चला, बाकी मीडिया पहुंचने लगी, तो उस गांव से वो पूरी फैमिली गायब हो गई। कहते हैं कि उसको आईएसआई उठाकर ले गई किसी गुप्त जगह पे, क्योंकि उनकी बदनामी हो रही थी। और उसके बाद उनका फैमिली कभी फिर दिखाई नहीं दिया। तो पाकिस्तानी मीडिया ने इस्टेब्लिश किया कि यहाँ ये जो कसाब है, जो जो हिंदुस्तान में जो attack में शामिल है, इकलौता जिंदा पकड़ा गया है, ये पाकिस्तानी है, इस जगह का रहने वाला है, इसका, इसके बाप का नाम ये, इसकी माँ का नाम ये, वो सारी चीज़ें पाकिस्तानी मीडिया ने क्या ये उस वक्त इतना अच्छा काम किया था, जबकि सरकार लगातार मना कर रही थी।
सर एक फन अड्डा नाम की आईडी है, वो कह रहे हैं कि सर अगर कल तीन लाख सब्सक्राइबर हो गए तो मैं सर जीतूंगा और उसके लिए crime tak के नाम पे केक काटूंगा।
फन अड्डा साहब, थैंक यू वेरी मच। कोई नहीं, आप ऐसे शर्तों में ना जीतिए, प्यार आप लोगों का काफ़ी है, बाकी सब्सक्राइबर तो आगे पीछे ऊपर नीचे घटता बढ़ता रहेगा। लेकिन सच बताऊं, शुरू में मैं चलिए बहुत ईमानदारी से ही बताता हूँ, शुरू में लगता था यार पता नहीं कितने सब्सक्राइबर होंगे, क्या होगा क्या नहीं होगा। कई दिनों तक ये चला। हमें आपने देखा होगा, मैं बीच बीच में हमेशा अपील भी करता था, सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब कीजिए। बट धीरे धीरे जैसे जैसे लोग बढ़ते गए और उनके जब मैं मेल और वो पढ़ने लगा, यहाँ से हट के जब मेल आता है, मैं डेली जो पढ़ता हूँ दो ढाई सौ मेल कम से कम एवरेज, तो मुझे लगा कि नहीं ये ये ज़्यादा मायने हैं, क्योंकि वो चीज़ पहली बार एहसास हुआ कि ये प्यार क्या होता है, ये अपनापन क्या होता है, इतने सारे रिश्ते बन गए, इतने सारे रिश्ते जुड़ गए, वो शायद अनमोल है। तो लेकिन फिर भी खुशी है कि परिवार बढ़ता है तो और अच्छा लगता है, बट आप लोगों का प्यार ऐसे ही रहे। और अब मुझे लगता है कि वक्त भी हो गया काफ़ी, तो कल संडे है, कल संडे आप लोग एंजॉय कीजिए। और मंडे को पार्ट टू कफ रोड पे जहां ये कहानी मैंने ख़त्म की कि अब ये मुंबई पहुंच चुके हैं, इसके बाद आगे क्या होता है, मंडे रात नौ बजे आपसे मिलूंगा, आपको सुनाऊंगा। तब तक अच्छे रहिए, अपना ख्याल रखिए और हमेशा खुश रहिए। Thank you.